गुड मॉर्निंग। मूल अधिकार आप लोगों ने कई बार पढ़ा होगा, कई जगह से पढ़ा होगा, कुछ बच्चों को हमने भी बताया है मूल अधिकार के बारे में। चलिए फिर आज एक छोटा सा टेस्ट ले लेते हैं, कितना आपको जानकारी है मूल अधिकार के बारे में। दस क्वेश्चन है और कम से कम पचास परसेंट आपको सही करना है, मतलब कि पाँच क्वेश्चन सही करना है। अगर इतना कर रहे हैं तब भी आपके जो मूल अधिकार के बा, के बारे में जानकारी है वो बहुत अच्छी मानी जाएगी। बहुत अच्छी नहीं फिर भी अच्छी मानी जाएगी। कोशिश करें कि आप दस में आठ से नौ सही करें और पचास परसेंट अगर सही हो रहा है तब भी बेहतर है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, टेस्ट देखते हैं। पहला क्वेश्चन देखें आप। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान द्वारा भारतीय नागरिकों को कुल कितने मूल अधिकार प्रदान किए गए थे? किए गए थे पाँच, छः, सात, आठ। सोचें, क्वेश्चन में ही आंसर छिपा रहता है, थोड़ा ध्यान सोचिएगा, गड़बड़ ना होने पाए, क्योंकि दस ही क्वेश्चन है और आपको आठ से नौ के बीच में सही करना है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर आंसर सी सही होगा। भारतीय संविधान के द्वारा शुरू में सात मूल अधिकार दिए गए थे, लेकिन एक मूल अधिकार जिसे संपत्ति का अधिकार कहते हैं उसे बाद में छीन लिया गया था। अब उसे बताएंगे नहीं क्यों छीन लिया गया था, मतलब कब छीना गया था, क्योंकि उससे संबंधित क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आंसर सी सही है। सात मिले थे, वर्तमान में छः हैं, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर पूछा थे, हैं होता तो आंसर छः हो जाता, यहाँ पर थे है, इसका मतलब शुरू में कितने मिले थे तो सात थे। ऑप्शन सी सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये भी अच्छा क्वेश्चन है और आपको कई बार पढ़ाया भी गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है? तीस में, इकतीस में, बत्तीस में, पैंतीस में। सोचें, मूल अधिकार का ही क्वेश्चन है, सरल क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर आंसर सी सही है। अनुच्छेद बत्तीस में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है। दरअसल संवैधानिक उपचारों के अधिकार के तहत जितने भी आपके मूल अधिकार मिले हैं पीछे, अगर वो लागू नहीं हो रहे हैं या फिर उसे कोई छीन छीन रहा है, तो आप अनुच्छेद बत्तीस के तहत डायरेक्ट सर्वोच्च न्यायालय जा सकते हो और सर्वोच्च न्यायालय वो सभी मूल अधिकार आपको वापस दिलवाएगा। तो ऑप्शन सी सही है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ये भी अच्छा है। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से अधिक दंडित नहीं किया जाएगा? पीसीएस का क्वेश्चन है। पहली बात तो ये सोचिए कि इतना अच्छा क्वेश्चन है और आपको ये पढ़ाया भी गया है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि, कि किस अनुच्छेद में ये कहा गया है किसी व्यक्ति को एक अपराध के लिए एक से अधिक बार दंड आयोजित नहीं किया जाएगा, मतलब सजा नहीं दिया जाएगा। अनुच्छेद बीस, इक्कीस, बाईस, सत्रह। सोचिए किस अनुच्छेद में कहा गया है। चलिए आप सोच लिए होंगे आंसर, हम बताते हैं आपको। यहाँ पर आंसर ए सही है, मतलब ऑप्शन ए सही है। अनुच्छेद बीस, दरअसल अनुच्छेद बीस के तीन पार्ट हैं। बीस, अनुच्छेद बीस एक ये कहता है भूतलक्षी विधायन की मनाही करता है, मतलब जब अपराध किया गया होगा उस समय जो सजा दिया, सजा का प्रावधान होगा वही सजा मिलेगा मिलेगा।
अनुच्छेद बीस दो में कहा गया है कि दोहरे दंड की मनाही करता है, मतलब कि एक बार एक किसी गलती के लिए एक बार में एक ही सज़ा दी जाएगी, उस गलती के लिए बार बार सज़ा नहीं दी जाएगी। और एक अनुच्छेद बीस तीन है, ये सब आपको पढ़ाया गया होगा कि इसमें कहा गया कि आत्म अभिशंसन की मनाही करता है, मतलब कि किसी व्यक्ति को अपने ही खिलाफ गवाही देने के लिए आप बाध्य नहीं कर सकते। तो ऑप्शन यहाँ पर ए सही है, अनुच्छेद बीस इससे संबंधित, मतलब इसका आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, काफ़ी सरल क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, ये भी आप पढ़े होंगे जरूर। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? अनुच्छेद सत्रह, उन्नीस, तेईस, चौबीस। सोचिए कौन सा अनुच्छेद है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर आंसर डी सही है, अनुच्छेद चौबीस। अनुच्छेद चौबीस जो है ये जब बना था तभी इसमें कहा गया था चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों को कारखाना, खान या फिर खतरनाक रोजगार में नहीं लगाया जाएगा, वो बच्चों के शोषण उस, क्योंकि वहाँ पर बच्चों का शोषण हो जाता है, तो इस पर रोक लगाया गया था। फिर 2015 में इसमें थोड़ा संशोधन किया गया और 2015 में कानून में संशोधन हुआ और यह प्रावधान किया गया कि अवकाश के समय और अवकाश के समय घरेलू काम में, घरेलू उद्यम में बच्चे काम कर सकते हैं और इसे बाल श्रम नहीं माना जाएगा, इसे शोषण नहीं माना जाएगा। तो आंसर डी सही है। अगला क्वेश्चन देखें, काफ़ी मशहूर क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। भारत के संविधान को निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? बी बीपीएससी मतलब बिहार पीसीएस में भी पूछा जा चुका है, मतलब क्वेश्चन बहुत अच्छा है। कह रहा है कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से मतलब मीडिया की स्वतंत्रता से संबंधित है? उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस। सरल क्वेश्चन है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, आप पढ़े होंगे। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत ही प्रेस की स्वतंत्रता अर्थात मीडिया की स्वतंत्रता आता है और उसी के तहत ये प्रेस की स्वतंत्रता है, तो अनुच्छेद उन्नीस ऑप्शन ए सही है। और जब आपको पढ़ाया गया होगा तो आपको बताया गया होगा कि अभिव्यक्ति आप तीन तरह से व्यक्त कर सकते हो। पहला लिखित अभिव्यक्ति, लिखित अभिव्यक्ति मतलब अखबार, पुस्तकें, पत्र के माध्यम से। दूसरा मौखिक अभिव्यक्ति मतलब रेडियो, टेलीविजन के माध्यम से। और तीसरा हाव भाव वाली अभिव्यक्ति मतलब फिल्में, नाटक के माध्यम से लोग अपनी अभिव्यक्ति व्यक्त करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसी से संबंधित जम्मू कश्मीर वाला एक मामला था जो इंटरनेट से संबंधित था। दरअसल इंटरनेट के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से लोग अपनी अभिव्यक्ति व्यक्त करते हैं। जब जम्मू कश्मीर का धारा तीन सौ सत्तर हटाया गया था तो उस समय जम्मू कश्मीर में कई महीनों के लिए इंटरनेट पर पाबंदी लगा दी गई थी। उस समय लोगों को अपनी अभिव्यक्ति व्यक्त करने का कोई माध्यम नहीं मिल रहा था, तो उस समय कोर्ट ने यह आदेश दिया कि अभिव्यक्ति स्वतंत्रता मूल अधिकार है, अतः इंटरनेट पर रोक नहीं लगाया जाएगा और इंटरनेट व्यक्ति का मूल अधिकार बनाया गया था। तो आप ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद उन्नीस आपको ये जरूर डिटेल में पढ़ाया गया होगा अगर कहीं यहाँ पर आप मूल अधिकार अच्छे से पढ़े होंगे तो। ऑप्शन ए सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
अगला क्वेश्चन देखें, अच्छा क्वेश्चन है, संपत्ति के मूल के संपत्ति के मूल अधिकार को किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा समाप्त कर दिया गया? बयालीस, चौवालीसवां, पैंतालीसवां, बावनवां। कौन सा संविधान संशोधन करके संपत्ति के मूल अधिकार को समाप्त कर दिया गया? अच्छा क्वेश्चन है ये भी। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर ऑप्शन बी सही है, चौवालीसवां संविधान संशोधन। दरअसल चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 में किया गया और इसके द्वारा संपत्ति का जो मूल अधिकार है ये दो अनुच्छेद में था, एक अनुच्छेद 31 में था और एक अनुच्छेद उन्नीस एक एफ में था। तो ये यहाँ से निकाल दिया गया है। तो अब आप संविधान जब पढ़ोगे तो यहाँ पर निरसित लिखा रहता है क्योंकि इसे हटा दिया गया है यहाँ से। तो इनको हटाकर कहाँ रखा गया है? संविधान के भाग 12 और अनुच्छेद 300 ए में रख दिया गया है और अनुसूची नौवीं में इसे शामिल कर दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा ये ऑप्शन बी सही है। आप सभी मूल अधिकार अच्छे से पढ़े होंगे, जरा देख के बताएं कि कौन सा इसमें मूल अधिकार नहीं है। भारतीय संविधान के अनुसार निम्न में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? एसएससी का क्वेश्चन है। शिक्षा का अधिकार, सूचना का अधिकार, भाषण का अधिकार, जीवन का अधिकार। पूछा जा रहा है कौन सा इसमें मूल अधिकार नहीं है। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर आंसर बी सही है। सूचना का अधिकार आपका मूल अधिकार नहीं है। इसे पार्लियामेंट के द्वारा एक कानून बनाकर 2005 से लागू किया गया है कि आप किसी भी सरकारी अधिकारी से उसके कार्यों के बारे में और किसी लोक अधिकारी से उसके कार्यों के बारे में, किसी निर्वाचित अधिकारी से उसके कार्यों के बारे में जानकारी मांग सकते हो। जैसे आप ग्राम प्रधान से जानकारी मांग सकते हो, डीएम से जानकारी मांग सकते हो उसके कार्यों के बारे में, कितना पैसा कहाँ कहाँ वो खर्चा किया है, तो वो आपका सूचना का अधिकार होता है। ये एक विधि, इसे पार्लियामेंट द्वारा मतलब संसद द्वारा बनाया गया है, मूल अधिकार नहीं है, 2005 से लागू है। तो ऑप्शन बी सही है। आशा करते हैं कि आपका पता, आपको पहले से पता होगा और ये सही हुआ होगा। ये क्वेश्चन देखें, ये भी क्वेश्चन आप पढ़े होंगे बहुत अच्छे से और आपको पढ़ाया भी गया होगा अगर कहीं पढ़े होंगे अच्छे से। मूल कर, मूल विद ये अगर मूल अधिकार आप कहीं अच्छे से पढ़े होंगे तो क्वेश्चन है, किसी कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए कौन सी रिट की आवश्यकता होती है? मतलब रिट जारी की जाती है, आप जनरली जानते हो राष्ट्रपति रिट जारी करता है। कह रहा है किसी कैदी को अगर न्यायालय के सामने प्रस्तुत करना है तो कौन सी रिट जारी होगी? परमादेश, बंदी प्रत्यक्षीकरण, अधिकार परीक्षा, उत्प्रेषण। चलिए सोच लिए होंगे, यहाँ पर आंसर बी सही है, बंदी प्रत्यक्षीकरण। अगर किसी व्यक्ति को अवैध तरीके से गिरफ्तार कर लिया जाता है तो वहाँ पर न्यायालय द्वारा रिट जारी किया जाता है कि जिस व्यक्ति को आप गिरफ्तार किए हो आने जाने का समय छोड़कर 24 घंटे के अंदर अपने नज़दीकी न्यायालय में उपस्थित कराएं। तो यहाँ पर आंसर बी सही है, बंदी प्रत्यक्षीकरण। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दरअसल नौवां क्वेश्चन मिसिंग है, इसकी जगह पर आपको क्वेश्चन नंबर 10 मिलेगा और 11 मिलेगा, मतलब कुल 10 क्वेश्चन सही करना है आपको, जिसमें से आपको 50% तो सही ही करना है। मतलब कि कोशिश करिएगा आप 8 से 9 क्वेश्चन तक सही कर जाएं, 5 क्वेश्चन तो कम से कम आपको सही करना है। तो दसवां इसके बाद ग्यारहवां मिलकर टोटल 10 क्वेश्चन होंगे, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 9 मिस है। तो क्वेश्चन नंबर 10 देखें कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार को संरक्षण प्रदान करता है?
उन चौदह, उन्नीस, इक्कीस, इनमें से कोई नहीं। चलिए हम आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर आंसर सी सही होगा। अनुच्छेद 21 विदेश यात्रा संरक्षण की बात करता है। दरअसल आप मेनका गांधी वाला केस 1978 वाला मेनका गांधी का केस पढ़े होंगे, अगर आप मूल अधिकार विधिवत पढ़े होंगे तो उस केस में उनको क्या किया गया था कि उनका पासपोर्ट जब्त कर लिया गया था। तो उसके बाद कोर्ट ने नौ प्रकार के ऐसे अधिकार बताए जो कि जीवन जीने के अधिकार के अंतर्गत आते हैं। अनुच्छेद इक्कीस जीवन जीने का अधिकार है तो और उसी में इनको शामिल किया गया है। तो वो कौन है, उनके नाम सुन लीजिए। पहला है पासपोर्ट रखने की स्वतंत्रता अधिकार, दूसरा विदेश यात्रा का अधिकार, तीसरा स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार, चौथा मनमाने तरीके से हथकड़ी न लगाने का अधिकार, उसके बाद रोजी रोटी का अधिकार, उसके बाद निःशुल्क कानूनी सहायता पाने का अधिकार, उसके बाद निद्रा का अधिकार जो कि बाबा रामदेव केस संबंधित था, उसके बाद निजता का अधिकार, उसके बाद इच्छा अनुसार जीवन साथी चुनने का अधिकार। ये सब जीवन जीने की स्वतंत्रता के अंतर्गत अनुच्छेद 21 के अंतर्गत आते हैं। अगर आप पढ़े होंगे तो आपको ये याद होगा। आंसर सी सही है। आइए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, मतलब दसवां क्वेश्चन, क्योंकि क्वेश्चन नंबर ग्यारह भले ही लेकिन है दसवां ही। निम्न निम्नलिखित समादेशों मतलब रिट, रिट में से ये रिट है जो राष्ट्रपति जारी करता है, कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए जारी किया जाता है? उत्प्रेषण, परमादेश, निषेधाज्ञा, अधिकार परीक्षा। सोचिए। चलिए आंसर बताते हैं आपको। यहाँ पर आंसर डी सही है, अधिकार परीक्षा। जब अधिकार परीक्षा के संबंध में जो जारी होता है, ये क्या होता है, जब कोई लोक पद पर अधिकारी किसी किसी पद पर कोई अधिकारी अपने पद की दावे की बात करता है तो न्यायालय ये जांच करता है क्या वो अपने पद पर सही तरीके से है कि नहीं, तो ये उस समय अधिकार परीक्षा नामक रिट जारी की जाती है। तो आंसर डी सही है। दस क्वेश्चन यहाँ से कंप्लीट होते हैं। आप कितना सही किए हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और देखिएगा आपकी तैयारी कितनी है। वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।